हेलो फ्रेंड्स, मैं अभी और welcome करता हूं आप सबको मेरे चैनल Gaon Ka Gardener में। तो जब हम छत के ऊपर पॉट में प्लांट लगाते हैं तो हमारे साथ सभी के साथ ये प्रॉब्लम होता है कि थोड़ी सी हवा चलने से प्लांट हमारा गिर जाता है और टूट जाता है। तो हम किसी को अगर थोड़े से यूज़ करने के लायक है तो रखते हैं, बाकियों को फेंक देते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा यही वाला है कि उस टूटे हुए gamle को हम कैसे repair करें। तो उसके बारे में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो जाए क्योंकि पूरा प्रोसेस मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो धैर्य के साथ देखते रहिएगा वीडियो को आखिरी तक बिना स्किप किए, क्योंकि स्किप कर जाएंगे तो हो सकता है आप कुछ मिस कर जाए। और अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि ऐसे ही गार्डनिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको मिलता रहे। तो पहले हमें ऐसे पॉट को अगर थोड़ा सा मेल धूल या बालू लगा हुआ है, इन सबको हमें ऐसे साफ कर लेना होगा। आप हो सके तो अच्छे से धो लीजिएगा पॉट को, बाहर और भीतर से, अंदर और बाहर से दोनों साइड आपसे अच्छे से आप इसे धो लेंगे। मैं इसे ही साफ कर दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा मेल या धूल मेरे पॉट में नहीं है। और उसके बाद हम क्या करेंगे मैं आपको डिटेल्स दिखाऊंगा। तो अगर अभी तक आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किए हैं तो आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ पे छोटा-छोटा अपडेट शेयर करता रहता हूँ। तो देखिए ये दोनों पॉट अलग तरीके के टूटा हुआ है, मतलब ये वाला बिल्कुल टूट के अलग हो गया और दूसरे वाला थोड़ा सा टूटा हुआ है लेकिन अलग नहीं हुआ है। तो हमें चाहिए पहले सीमेंट, जो कि मैं ले लिया, और चाहिए कुछ कपड़े। अगर कॉटन के है तो अच्छा रहता है, कॉटन के कपड़े अगर आपके पास रिजेक्टेड है तो अच्छा रहता है। थोड़ा सा सीमेंट हम लेंगे और उसको हल्का सा पानी दे के एक पेस्ट की जैसा बना लेंगे, ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट जैसा हम बना लेंगे। देखिए मैं कैसे बनाया हूँ। और इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो कपड़े हम लिए हैं इसको अच्छे से उस सीमेंट के जो सोल्यूशन हम बनाए हैं इसे आप अच्छे से भिगो भिगो लेंगे। देखिए मैं कैसे पूरा सीमेंट लगा लिया सारे कपड़े में। तो ये वाला मैं जब मेरा पॉट टूटा था मैं एक वीडियो शेयर किया था, तो मेरा एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट करके बताया था ये वाला। हालांकि मैं करने वाला था, लेकिन वो कमेंट जब मैं देखा तो सोचा कि वीडियो शेयर कर दिया जाए बना के, तो हो सकता है आप लोगों को थोड़ा मदद हो जाए। आपके अगर पॉट, पॉट टूटते हैं तो आप ऐसे करके उन्हें repair कर सकते हैं। ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता और ज़्यादा टाइम भी नहीं जाता। देखिए उन सीमेंट लगे कपड़ों को हम पॉट के चारों तरफ अच्छे से लपेट लेंगे।
और देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ और उसे अच्छे से इसे सेट करके हाथों से हम इसे दबा देंगे। देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ ताकि जो सीमेंट लगा हुआ कपड़ा है वो अच्छे से पॉट में चिपक जाए। ऐसे अगर हम कर देंगे, हो सकता है कहाँ कहाँ पे थोड़ा सा एयर अंदर रह जाता है तो वो भी निकल जाएगा और अच्छे से चिपक भी जाएगा। तो देखिए आप भी चाहे तो अपने पॉट को ऐसे repair कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा पॉट हम सबको सभी टाइम नहीं मिलता, तो ये पॉट हम कभी-कभी काम भी चला सकते हैं। काम नहीं चला सकते, बिल्कुल अच्छी तरह से न्यू पॉट जैसे हम इसे यूज भी कर सकते हैं। मैं पहले भी किया हूँ, इसीलिए आप लोगों के साथ ये वाला वीडियो बना के शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को थोड़ा सा स्पीड कर दे रहा हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, आप बोर हो जाएंगे। तो देखिए अच्छे से चारों तरफ थोड़ा-थोड़ा सीमेंट और लेके मैं चारों तरफ इसे, इसे अच्छे से लगा लिया। और जो सीमेंट का सोल्यूशन हम बनाए हैं उसे हम अंदर की तरफ भी दे देंगे, ताकि जहाँ पे पॉट टूटा हुआ है वहाँ से भी अंदर कुछ चला जाए, वो टूटा हुआ जगह अच्छे से फिक्स हो जाए। तो देखिए मैं भी ऐसे कर रहा हूँ, आप चाहे तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। देखिए अच्छे से हम अंदर की साइड भी, क्योंकि अंदर हम कॉटन नहीं दे सकते, इसीलिए प्लेन सीमेंट का सोल्यूशन जब हम बनाए हैं उसे हम अच्छे तरीके से इसे लगा देंगे, घिस घिस के लगा देंगे, ताकि जो टूटा हुआ जहाँ पे फटा है हमारा पॉट वहाँ से अंदर भी चला जाए वो सीमेंट का सोल्यूशन। तो देखिए हो गया, ये हमारा ख़त्म हो गया। देखिए ज़्यादा टाइम भी नहीं जाता, आप भी चाहे तो ऐसा कर सकते हैं और ख़र्चा भी बहुत ज़्यादा नहीं होता, थोड़े से सीमेंट में हो जाएगा और कॉटन का कपड़ा हमारे घर में रिजेक्ट ऐसे ही होता होगा। तो देखिए इसको मैं छोटे वाले को थोड़ा सा स्पीड करके दिखा रहा हूँ, इसको भी ऐसे हम सेट करके लगा लेंगे। और लगा लेने के बाद इसके भी अंदर की साइड में हम अच्छे से सीमेंट का सोल्यूशन लगा देंगे। तो देखिए ये थोड़ा सा कॉटन बड़ा हो गया तो मैं इसे ऊपर के साइड दे के फिर से लगा लिया। तो लगा लेने के बाद हमें इसे किसी शेडेड प्लेस में रखना पड़ेगा, धूप में डायरेक्ट हम नहीं रखेंगे क्योंकि सीमेंट को हमें ज़्यादा तड़कती धूप में रखना नहीं चाहिए। तो देखिए ऐसे हम थोड़े से शेड में रख देंगे और उसके 24 घंटे के बाद का ये क्लिप है। देखिए ये बिल्कुल सूख गया है, उसके ऊपर हम पानी का स्प्रे कर देंगे और स्प्रे करने के बाद अच्छे से पानी को स्प्रे कर देंगे। जैसे हम हमारे बिल्डिंग के काम होता है तो काम जब ख़त्म होता है, हमारा प्लास्टरिंग हो या फिर ईंटों की जुड़ाई हो, जब ख़त्म होता है तो हम इसमें पानी देते हैं 24 घंटे के बाद। तो इसी तरह हम इसके ऊपर भी पानी दे देंगे। और पानी देने के बाद ये देखिए मैं बनाया हूँ, ये है सीमेंट का घोल। उसी तरीके से इसे हम एक ब्रश के मदद से, जो पेंटिंग ब्रश होता है उसी ब्रश के मदद से, आप चाहे तो नया ब्रश खरीद सकते हैं और आप चाहे तो पुराना ब्रश का भी यूज कर सकते हैं। मैं पुराना वाला कर रहा हूँ, जो कलर कलरिंग करने में, घर के ग्रिल कलर करने में यूज होता है, यही वाला ब्रश है ये। इसे हम अच्छे से सीमेंट के घोल को अच्छे से लगा देंगे, लेकिन ये काम हमें 24 घंटे के बाद करना पड़ेगा। तो देखिए मैं कैसे लगा रहा हूँ। इसमें इसे करने से जहाँ पे भी थोड़ा-थोड़ा अगर सीमेंट नहीं लगा होगा, हम पहले काम करते वक्त, ये अच्छे से अभी इस जगह पे लग जाएगा और थोड़ा सा फिनिशिंग भी आ जाएगा। देखिए अच्छे से हमें चारों तरफ, अंदर बाहर चारों तरफ हम अच्छे से लगा देंगे ये वाला घोल ब्रश के मदद से। ब्रश के मदद से हम इसीलिए कर रहे हैं, आप चाहे तो हाथ के मदद से भी कर सकते हैं, लेकिन हाथ के मदद से करने से फिनिशिंग इतना अच्छा नहीं होता और छोटे-छोटे जो जगह रह जाते हैं जहाँ पे हाथ से लगाने से नहीं लगता, लेकिन ब्रश से लगाने से अच्छी तरह से यहाँ पे छोटे-छोटे जगह जहाँ पे छोड़ दिया होगा हम सीमेंट लगाने से, वहाँ पे अच्छे से लग जाएगा। और हम बाहर भी लगाएंगे और अंदर भी इसी ब्रश की मदद से फिर से लगा देंगे। तो चलिए मैं बाहर भी लगा देता हूँ और अंदर भी लगा देता हूँ। हो सकता है ये वीडियो आपका काम आए, तो अगर आप भी ऐसा कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिए। अगर आप करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आप कैसे करते हैं। और वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि आप वीडियो देखते हैं, पसंद भी करते हैं, लेकिन लाइक नहीं करते। लाइक कर दिया कीजिए। अगर वीडियो पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कर सकते हैं आप। और ये देखिए अंदर की तरफ भी हम अच्छे से लगा देंगे इसी ब्रश की मदद से, ताकि जहाँ पे भी थोड़ा-थोड़ा जगह छूट गया होगा वो भर जाएगा अभी सीमेंट से। ये घोल भी हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो आप चाहे ज़्यादा फिनिशिंग तो बीच-बीच में इसे पानी का स्प्रे करके फिर से आप इसके ऊपर ब्रश लगा सकते हैं, क्योंकि मैं दोपहर को ये काम कर रहा हूँ तो लगाते वक्त सूख जा रहा है, तो इसीलिए मैं बीच-बीच में पानी स्प्रे कर रहा हूँ।
तो देखिए ऐसे मैं चार पॉट का repair किया हूँ और चार पॉट का आज ऐसे सोल्यूशन लगा दूंगा। तो ये एक रहा, ये दो, दो, दो रहा, दूसरा का भी मैं अभी करूँगा। और ये देखिए चारों पॉट हमारा ऐसे मैं सीमेंट का घोल अंदर और बाहर ब्रश की मदद से लगा लिया। तो आप चाहे तो इसे यूज कर सकते हैं अपने गार्डन में, अगर पॉट टूटा हुआ होगा तो आप इसे यूज कर सकते हैं। और ये करने के बाद हम इसे किसी शेड प्लेस में रखेंगे, शेडेड प्लेस में, और 24 घंटे के बाद पानी का स्प्रे करेंगे अंदर और बाहर। 3-4 दिन पानी का स्प्रे करेंगे, उसके बाद हम इसे यूज कर सकते हैं। आप चाहे तो 3-4 दिन के बाद यूज कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो इसे रख के फिर जब भी चाहे आप इसे यूज कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए। आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम देके इस वीडियो को आप देखिए, इसलिए आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप चैनल में नए हो तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और कोई ना कोई प्लांट ज़रूर लगाइए और खुश रहिए। Thank you so much.